नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, ऐसा देखा जाता है कि ज्यादातर लोग अपने घरों में धन वृद्धि करने के लिए छोटे-छोटे उपाय करते हैं, लेकिन पूरी जानकारी ना होने की वजह से उनका कोई भी उपाय पूर्ण नहीं हो पाता है। दोस्तों, अगर आपको अपने नौकरी में पदोन्नति चाहिए, व्यापार में वृद्धि चाहिए और घर में धन धान्य चाहिए, धन दौलत चाहिए और भी ज्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, तो ये उपाय सर्वोत्तम होते हैं। इन उपायों से निश्चित रूप से ही लाभ मिलता है, लेकिन पूरी जानकारी ना होने के कारण आप जब उपाय करते हैं तो उनका फल नहीं मिलता है। इसीलिए हम आपको अपनी वीडियो में बार-बार कहते हैं कि आप वीडियो पूरा अंत तक देखें और जय बजरंगबली कमेंट में अवश्य लिखें। दोस्तों, किसी भी उपाय का पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए भगवान के आशीर्वाद की आवश्यकता होती है, इसीलिए ज्यादा से ज्यादा भगवान का नाम जपना और कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली लिखना आपके लिए बेहद ही फलदायी है। दोस्तों, कोई भी टोटका अपना पूर्ण प्रभाव तभी दिखाता है जब आप इसे पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करें और पूरी जानकारी के साथ पूर्ण विधि विधान से करें। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यदि आपको विश्वास है तो आपको पत्थर में भी भगवान दिखेंगे, लेकिन अगर आपको विश्वास नहीं है तो आपको साक्षात अगर भगवान भी दर्शन दे दें तो आपको पत्थर समान ही लगेंगे। इसीलिए किसी भी उपाय को करने से पहले आपको अपने मन में पूर्ण श्रद्धा और विश्वास का होना जरूरी है। पूरी निष्ठा के साथ और लगन के साथ कोई भी उपाय अगर आप करते हैं और पूरी विधि विधान का ध्यान रखते हैं तो संपूर्ण रूप से आपको वह उपाय अपना फल अवश्य दिखाता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार के उपायों की जानकारी अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोज जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जायफल के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, जायफल का उपयोग आज से नहीं बल्कि प्राचीन काल से चला आ रहा है। जायफल का उपयोग केवल ज्योतिष शास्त्र में नहीं बल्कि तंत्र शास्त्र में भी भरपूर मात्रा में प्रयोग किया जाता है, क्योंकि जायफल से किए जाने वाले उपाय बहुत ही प्रभावशाली और शक्तिशाली होते हैं। दोस्तों, जो जायफल होता है ये एक तांत्रिक वस्तु है। इसका प्रयोग आप किस प्रकार से कर सकते हैं अपनी किस्मत को बदलने के लिए, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली अवश्य लिख दें। दोस्तों, अगर आप व्यापारी हैं यानी कि बिजनेसमैन हैं और आप चाहते हैं कि आपके बिजनेस में तरक्की हो, बढ़ोतरी हो, आप लगातार अपने व्यापार में हानि कर रहे हैं, नुकसान का सामना कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप और भी ज्यादा धन कमाएं, तो इसके लिए आप अपने व्यापार स्थल पर एक जोड़ी जायफल यानी कि दो जायफल को हल्दी का टीका लगा करके वहाँ पर कहीं छुपा कर रख दें, किसी कोने में रख दें। बस आप इस बात का ध्यान रखें कि वह कोना दक्षिण दिशा का नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आप किसी भी कोने में चुपचाप उसे छुपा करके रख दें। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको स्वप्न में भूत प्रेत दिखाई देते हैं, डरावने सपने आते हैं, या फिर आपको लगता है कोई तंत्र बाधा या भूत बाधा आपके ऊपर करवाई हुई है, या फिर किसी भी प्रकार से आप तंत्र बाधा के या भूत आत्मा प्रेत के बाधा में ग्रसित हो चुके हैं, तो इसके लिए आप एक जोड़ी जायफल यानी कि दो जायफल को अपने सिराने रख करके सोइए, तकिए के नीचे रख लें और इसको रख के सोइए। सभी प्रकार की तंत्र बाधा व भूत बाधा को ये अपने अंदर अवशोषित कर लेता है, अपने अंदर समाहित कर लेता है और अगले दिन जाकर आप इसे किसी भी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। इससे आपके ऊपर की जितनी भी तंत्र बाधा थी वह समाप्त हो जाएगी। अगर आप किसी विशेष मनोकामना को लेकर के चिंतित हैं, आप बहुत समय से प्रयास कर रहे हैं लेकिन आपकी वह मनोकामना पूर्ण नहीं हो रही है, तो आप एक पीतल के छोटे से बर्तन में कोई भी छोटी सी कटोरी या कुछ भी ले लें और उसके अंदर जावित्री और जायफल को डाल करके आप अपनी मनोकामना बोलते हुए किसी भी बरगद के पेड़ के नीचे दबा दें। दोस्तों, बरगद के वृक्ष में एक अदृश्य शक्ति होती है जो कि सदा ही बरगद के वृक्ष में वास करती है। आप इस प्रकार से एक पीतल के बर्तन में जावित्री और जायफल को डाल करके आप बरगद के पेड़ के नीचे जब दबा आते हैं तो वह अदृश्य शक्ति आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण कर देती है। दोस्तों, अगर आप किसी का वशीकरण करना चाहते हैं या फिर आप किसी काम पर जा रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपका काम बन जाए, तो आप जायफल को पीस कर इसका तिलक लगा करके जाएँ। आप जहाँ भी जाएँगे सामने वाला व्यक्ति आपके वशीभूत होकर आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा और साथ ही जो भी आप काम करना चाहते थे, कोई प्रोजेक्ट लेना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो वह आपका हो जाएगा। साथ ही अगर आप जायफल और हल्दी को पिरो करके एक माला बना लें और इसे किसी भी बैठी हुई गाय के गले में डाल देंगे तो आपके घर में यदि कोई बार बार बीमार होता है, लगातार रोग रहते हैं, दवाइयां बहुत आती है, या फिर आप देख रहे हैं कि आपके घर में कोई ना कोई एक के बाद एक बीमार रहता है, यानी कि बीमारियों ने अपना घर और अपना डेरा आपके घर में बना लिया है, तो इस प्रकार की सभी प्रकार की समस्याएँ आपसे दूर हो जाएँगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप कर्जे से परेशान हैं, आप डॉक्टरी इलाज बहुत करवा चुके हैं लेकिन फिर भी रोगों से मुक्ति नहीं मिल रही है, मानसिक समस्याएँ रहती हैं, घर में कलह आदि की स्थिति बनी हुई है, तो इसके लिए भी आप जायफल और हल्दी की 11 गांठें पिरो करके, यानी 11 जायफल और 11 हल्दी की गांठें पिरोकर एक माला बना लें और गाय की गले में आप डाल दें। निश्चित ही रूप से आपकी मनोकामना तो पूर्ण होगी ही, साथ ही सभी प्रकार की समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, अंत में आपको बताना चाहेंगे एक जबरदस्त उपाय। दोस्तों, दो जायफल को आप तुलसी, यानी कि जो आपके घर में एक तुलसी तो होगी ही, और जो गमले में उगा रखी हो या जमीन में उगा रखी हो, आप तुलसी की जड़ में आप दो जायफल को गाड़ दें और अगले दिन आप इसे निकाल करके धो करके अपने घर में जहाँ भी धन रखते हैं या फिर अपने पर्स में अपने पास रखें। दोस्तों, अगर आप किसी बहुत ही महत्वपूर्ण काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं तो आप इसे अपने साथ लेकर के जाएं, पर्स में डाल करके। अन्यथा आप इसे अपने घर में भी रख सकते हैं, जहां भी धन रखते हैं। दोस्तों, जिस जगह पर भी आप जाएंगे इस जायफल को लेकर, जहां भी आपके कदम पड़ेंगे, निश्चित रूप से ही सफलता आपके कदम चूमेगी। और अगर आप इसे घर में रखते हैं तो आपकी तिजोरी है, जो भी धन रखने का स्थान है वहां पर रखते हैं तो वह स्थान कभी भी खाली नहीं होता है, यानी कि घर में धन आने के सभी मार्ग खुल जाते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया जायफल से किए जाने वाले उपायों के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली लिखें और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियोज जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।